जय श्री कृष्ण दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे का बहुत अधिक महत्व बताया गया है। हमारे ग्रंथों और शास्त्रों में तुलसी को बहुत ही पवित्र और लाभकारी माना गया है। जिस घर में तुलसी होती है उसकी देखभाल होती है, उस घर में कभी भी यमदूत प्रवेश नहीं कर पाते और तुलसी का पत्ता और गंगा जल कभी भी देखिए बासी नहीं मानी जाती और श्री हरि भगवान को और भगवान कृष्ण की पूजा में तुलसी के बिना अधूरी मानी जाती है। आप सभी जानते हैं कि तुलसी का बहुत अधिक महत्व है वैज्ञानिक तौर पर भी और हमारे हिंदू धर्म में भी। दोस्तों, तुलसी का पौधा एकमात्र ऐसा है जिसको लगाने से कभी भी घर में वास्तु दोष नहीं होता, घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है और जो व्यक्ति तुलसी का पूजन करता है उसके सारे जितने भी पाप होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं और उस घर में सुख समृद्धि का वास होता है। पुराणों में बताया गया है कि तुलसी का पौधा घर के आंगन में लगाने से, देखभाल करने से इंसान के पहले जन्म के सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। और आपने देखा भी होगा कि तुलसी के पत्ते को गंगा जल के साथ मृत्यु के समय लेने वाले व्यक्ति की आत्मा को शांति मिलती है और साथ ही वह स्वर्ग में वास करता है। दोस्तों, तुलसी का बहुत अधिक महत्व बताया गया है। आज मैं तुलसी से संबंधित एक ऐसा उपाय आपको बताने वाली हूँ जिसको करने से आपको निश्चित ही मन वांछित संतान की प्राप्ति होगी। धन की इच्छा है तो धन की प्राप्ति अवश्य ही होगी। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले जो पहली बार मेरी वीडियो को सुन रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, तुलसी का बहुत अधिक महत्व है और इस उपाय को आप किसी भी अच्छे दिन में, सोमवार में, शुक्रवार में या एकादशी, पूर्णमासी या संक्रांति के दिन करें। दोस्तों, इन दिनों में देखिए तुलसी का बहुत अधिक महत्व माना जाता है। अगर आप श्री हरि भगवान का यानी भगवान कृष्ण का, विष्णु का पूजन करते हैं और साथ ही आप एक गोमती चक्र, एक रुपये का सिक्का या फिर पाँच रुपये का सिक्का और साथ ही एक रक्त गुंजा, ये तीनों वस्तु श्री हरि भगवान को अर्पित करते हैं, उनका पूजन करके और एक दीपक जलाकर श्री हरि भगवान का मंत्र का उच्चारण करते हैं। अगर देखिए आपको संतान की इच्छा है तो संतान गोपाल मंत्र का उच्चारण करें। अगर आपको धन की इच्छा है तो आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का उच्चारण करें। इस तरह से श्री हरि भगवान का पूजन करने के बाद आपको देखिए तुलसी माता का पूजन अवश्य ही करना है। देखिए तुलसी माता का पूजन में आप थोड़ा सा कच्चा दूध और गंगा जल डालकर तुलसी माता पर अवश्य ही चढ़ाएं, उनको रोली लगाएं और साथ ही आपको कलावा यानी जिसे मोली कहा जाता है वो भी अवश्य लपेटें। तुलसी माता का पूरी विधि विधान से पूजन करें और साथ ही वहाँ पर एक दीपक जलाएं और तुलसी माता की चार परिक्रमा ओम नमो भगवते वासुदेवाय कहते हुए अवश्य ही आप लगाएं और साथ ही आपको देखिए जो आपने श्री हरि भगवान को अर्पित करी है, एक रुपए का सिक्का, गोमती चक्र और एक रक्त गुंजा, इन तीनों को तुलसी के मिट्टी में आपको थोड़ा सा गड्ढा करके वहाँ पर दबा देना है। दोस्तों, उस दिन से आपको लगातार कम से कम 40 दिन तक एक शुद्ध घी का दीपक अवश्य ही जलाना है और श्री हरि भगवान से भी जो भी आपकी मनोकामना है उसके लिए प्रार्थना करें, चाहे संतान के लिए, धन के लिए, जो भी आपकी इच्छा है वो अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, इस तरह से श्री हरि भगवान से प्रार्थना करें और माता तुलसी से भी आपको प्रार्थना करनी है, जो भी आपकी मनोकामना है, पुत्र की है, संतान की है, धन की है। इस तरह से उस दिन से अगर आप नित्य प्रति तुलसी पर एक दीपक जलाते हैं और उनसे डेली प्रार्थना करते हैं तो निश्चित ही देखना आपकी मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, अगर डेली अगर आप रोली कुमकुम तुलसी माता को लगाते हैं तो निश्चित ही आपकी मनोकामना और भी शीघ्र पूरी होती है। लेकिन एकादशी, संक्रांति, पूर्णमासी यानी जो विशेष दिन माने जाते हैं उन दिनों में आप तुलसी पर एक चम्मच कच्चा दूध डालकर, मतलब गंगा जल डालकर अवश्य ही उनको जल अर्पित करा करें। इस प्रकार अगर आप 40 दिन तक कर लेते हैं तो निश्चित ही आपकी जो भी मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, तुलसी माता श्री हरि भगवान की प्रिय हैं और आप इनका पूजन करते हैं तो निश्चित ही आपकी जो भी मनोकामना है वो अति शीघ्र पूरी होती है। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।